आज में आपके लिए लेकर आयों मिल्कुल क्रिस्पी करा रहा रहा हो जट पट से बनने वाला नाश्ता दिधा में बिना मैदा को बना हुआ यूसमें सूची भी मैने नहीं एच करी है और नहीं का बना हुआं य眉 बना हुआ होई कि मक्या के आंटे का जियां आप सर्दियां आ गई हैं तो मकई कांटा तो लाजमी होता है सबके घरों में ये इतने टेस्टी और कुरकुरे बनते हैं आप बच्चों को टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर चाय के साथ भी इसको सर्फ कर सकते हैं अगर आपने मेरे चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो फटा फट से सबस्क्राइब कर लेजे और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलेगा इससे मेरे सारे नोटिफिकेशन्स आप तक चल्दी से पहुंच जाएंगे तो चल्ये इस टेस्टी और क्रिस्पी रेसिपी को हम जटपट से बनाना शुरू करते हैं यहां पर मैं ले रही हूँ एक बड़ा कटोरी इस तरीके से मक्य का अंटा और यह पीली मक्य का अंटा है जैसे अब नॉर्मली मिलता है और उसी कटोरी से मैंने आदा कटोरी भरके बने लिया है यह नॉर्मल नाटा गी हूँ का और मैं इसमें मसाले आट करूंगी यह है आदा टेबल स्पून है गजवाइन का एक चुटकी है यह बेकिंग सोडा नमक आप स्वाद अनुसार आट कर लिजिए और एक छोटा चम कश्मीरी लाल मर्च यह है लायल मिर्च कर्यान का नामर्च रहे युह अ और स्वार ćभी घ्येताँ इसमें यहाँ भन आता है जब आप बकाईंगे तो यह बहुत आच्छा स्वाद आता गया इसमीरश कर दो और दो यह तो इसमय एक छोटी चम्मत जो होता है वो सर्सो को तेल यूज कर रहे हैं, भुह जादा सर्सो को तेल नहीं डालना है, और इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लूँगी, ताकि जो अमने सोडा डाला है, और बाकी जो मसारे डाले है, वो अच्छे से आँटे में मिक्स हो जाएं, तो कम पानी ले रही हूँ लग बग दो चम पानी लेती हूँ और इसके बाद इसको मैं मान देती हूँ इस तरीके से लेकिन यह इतना भुरबुरा सा होता आटा तो यह अच्छा से मनता नहीं है इसलिए इस बात का ध्यान रखेगा पानी बहुत जादा भी न हो जाए और इस त बाईंड हो रहा है और अब में फोड़ा सा और लीती हूँ पानी और इसी तरीके से में इसको बाइंड करती जाऊंगी और करते-करते यह इस तरीके से लेकिन अपनी अच्छा से रही है और आप देख पारे हैं इसको में थोड़ा मसाल भी रहीए इहू इस में जितने अम सलना बहुत जरूरी है इस तरीके से अब मैं इसको एक पूरा गलोफ बना रही हूं इसका मान की जैसे एक पूरा लोफ बना लेते हैं और इसको अब मैं इसको ढखके 10 मिनिट के लिए रख दूंगी और अब यहां पे मेरे पास ये सफेद तिल और ये है बेट ये बिल्कुल पेडा लेती हूँ और इसको पहले मैं राउंड कर दूंगी इस तरीके से अब ये इतनी शेप का लेजएगा और इस तरीके से मैं इसके ओपर डैप कर दूंगी ये तिल और इसके बाद इसको मैं हतेली से इस तरीके से प्रेस कर दूंगी तो बस ये बिल्कुल तयार हो ग जदा बड़ा शेप होता है तो वह अच्छा नहीं लगता है वह च्छोटी शेप सी अच्छी लगती है इसकी तो अब मैं दूसरा वाला भी मैंने इस तरीके से सर्कल कर लिया इसको पहले और तिल में इस तरीके से मैं प्रेस कर रही हूँ और इसके बाद मैं हतेली से इसको इसके सा करा रेका रहे और भूलते हैं जब बड़्ोडें तो मैं डलाल सकते हैं इस तरीके से मैं इसको फिर से इस तरीके से अच्छा जगा लिया थम्ने हातों अर अब मैं जब से इसके उड़ी की यह करें तो प्रेस कर ऑब कर दोंगी एच्छा छेट म성झ अगेको तो बस अब ये तयार हो गया है अभी आपके उपर है कि आपको सफे तेल के साथ बनाने है या काले तेल के साथ भी बना सकते हैं ये बिल्कुल आपके उपर है मैंने इसलिए दोनों तरीके के बना के दिखाए हैं ये दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में तो बहुत जादा तेल गरम होगा तो क्या होगा कि बहार से पकना चुरू हो जाएगा और अंदर से कच्छा रह जाएगा इसलिए मीडियम हीट पे ही आप कढ़ाई रखिएगा ताकि अच्छे से अंदर से भी पक सके ये अब इस तरीके से मैं इसको एक एक करके आड़ कर दूँगी और तिल की साइड मैंने नीचे इसलिए रखिए ताकि वो साइड पहले अच्छे से पक जाए जो तिल है वो अच्छे से करा रहे हो जाएं इसी तरीके से मैं इसमें आड़ किया है और लग बग मैं एक मिनिट तक कर दो कि इसको मीडियम हीड पर ही पकाऊंगी और उसके बाद जब यह जब यह हलक न कपता ही जब इन्हां चो पलत या मैं जब इन्हाइक पलता हुअ और ये मारिEP आउ neither. इतमींस ये एक साइट से पक गए हैं तो अब मैं इसको दूसरी तरफ से इसको पलट दूंगी और दूसरी तरफ से भी पकाऊंगी जेदेकिया कितना लुक आया है इसका, कितने अच्छे तरीका से ये बन गए हैं तो बस अब मैं एक एक करके इस तरीके से सारे पलट देती हूँ और मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको एक एक स्टैप बहुत अच्छे तरीके से दिखा हूँ ताकि इस में बनाने में आपको कुछी भी तरीके की दिक्कत ना हो और यह इतने जल्दी जटपट बन जाते हैं कि आप एक तरफ चाया रखी एक तरफ से बनाईये ज़न जटपट से बन जाते हैं और यह खाने में भी बहुआ टेस्टी लगते हैं तो बस अब मैंने एक तरफ कर दिया और इसको मैं नीचे से भी पका लूँगी और यह देखिए यह एक दूसरी तरफ से भी पक गए है तो यह अच्छे से उपर आके फ्लोट करने लग गए है इतमींस यह दूसरी तरफ से भी पक चुके है अब आपको दीरे-दीरे करके इसको निकाल लेना है बस ये ध्यान रखिए, ये दोनों तरफ से पके होनी चाहिए तो बस अब इसको दोनों तरफ से मैं अच्छे तरीके से इसको पका लूँगी और फिर मैं इसको अलग से सर्फ कर लूँगी तो आप इसको अच्छे से बना के भी रख सकते हैं और ज्यादा कॉंटिटी की बनांके रख लेजए करीब न फो.. करीब यह जाया है। आप जाहे तो बचों को टैफिन में दे सकते हैं हैं यह फिर चाय के साथ भी सेर्व कर सकते हैं। यह बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। जाते हैं बस यब ये रेटी हो गए है तो मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरा चैनल दरूर सब्सक्राइब केज़ेगा और मेरे रेसिपी को लाइक करना नहीं भूलेगा थैंक यू